मॉर्निंग स्टूडेंट, आज हम अभ्यास के कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि पेज नंबर थ्री पे दिए हुए हैं। इनमें जो पहला क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है कि हमें एक ये आकृति दी गई है और इसमें अलग-अलग रंगों से कोणों को दर्शाया गया है, ठीक है। तो हमें बताना है कि डैश रंग से दिखाया गया कोण सबसे बड़ा कोण है, ठीक है। अब जो हमें ये फिगर दे रखी है, पहले तो हमें पता होना चाहिए कि ये फिगर क्या है। फिगर मीन्स आकृति, हमें आकृति ये कौन सी दे रखी है। तो हम पहले देखेंगे कि इस आकृति में कितनी भुजाएं हैं। तो हम यहाँ से अगर काउंट करना स्टार्ट करें तो ये एक, दो, तीन, चार और पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास कितनी भुजाएं हैं, पाँच भुजाएं हैं, ठीक है। और हम एक तरीके से हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं देख के कि ये सभी भुजाएं एक समान हैं, ठीक है। तो इस तरीके से हम निष्कर्ष क्या निकालेंगे कि ये पांच भुजाओं वाले एक पंचभुज होगा जिसकी सभी भुजाएं समान होगी, ठीक है। तो अगर एक पंचभुज जिसकी सभी भुजाएं समान हो तो उसके कोण होंगे जो ये अंतः कोण होंगे वो अपने आप ही बराबर हो जाएंगे। तो इसलिए इसके सारे कोण जब इक्वल होंगे, बराबर होंगे, तो इसमें से ना तो कोई बड़ा होगा ना कोई कोण छोटा होगा, तो इसलिए सभी कोण बराबर होंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या आएगा कि सभी कोण बराबर होंगे। अब हमें ये पता आ, आ, करना है कि जो एक पंचभुज है भी उसके सभी कोण हम कैसे निकाल सकते हैं। तो जो पंचभुज के अंतः कोण होते हैं, जो अंदर वाले ये कोण होते हैं ना, इन सब का योग कितना होता है, 540 डिग्री। और यहाँ पे कितने कोण बन रहे हैं, यहाँ पे ये एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो जब हम इसको पाँच से भाग करेंगे तो हमारे पास जो एक कोण आएगा वो कितना होगा, 108 डिग्री का। It means जो ये सारे कोण होंगे वो सारे 108 डिग्री के कोण होंगे, सारे एक बराबर होंगे। क्यों? क्योंकि ये सभी भुजाएं समान हैं, इसलिए इनके कोण भी समान होंगे, ठीक। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें हमसे पूछा गया है क्या पीले और हरे रंग के जो दिखाए गए हैं ये कोण, तो ये जो ये कोण है वो बराबर है या नहीं। तो हमने अभी लास्ट क्वेश्चन में जैसे ये सेम वही फिगर है, ठीक है, ये भी पंचभुज है, ये भी पंचभुज है, ये देखो एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक, दो, तीन, चार, पाँच। तो हमने पहले वाले क्वेश्चन में ये देखा कि जो पंचभुज है अगर उसकी सभी भुजाएं समान हो, ठीक है, यहाँ पे भी देखने से ही पता चल जाता है कि ये सारी भुजाएं आपस में समान हैं, तो it means उनके कोण भी बराबर होंगे। इसलिए चाहे वो पीले रंग का कोण हो या फिर वो हरे रंग का कोण हो, या आपस में सभी बराबर होंगे, यानी कि 108 डिग्री के कोण होंगे ये, ठीक। अब जो हमारा दू, दूसरा क्वेश्चन है वो क्या है, क्या नीले रंग में दिखाए गए कोण बराबर होंगे।
तो जो ये हमें आकृति दी गई है, इसमें कितनी भुजाएँ हैं हम देखें तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और एक ये आठ, ठीक है? ये आठ भुजाओं वाली एक आकृति है, ठीक है? तो इस आठ भुजाओं वाली आकृति को हम क्या बोलते हैं? अष्टभुज या ऑक्टागन। अब ये आठ भुजाएँ हैं, ये आठ कोण बनाएगी। जैसे यहाँ पे पाँच भुजाएँ थी तो ये पाँच कोण बना रही थी, मतलब कि आठों भुजाओं के जब कोने मिलेंगे तो वहाँ पर एक कोण बनेगा, ठीक है? तो जो ये आकृति होती है इसको हम अष्टभुज कहते हैं। और यहाँ पे भी सेम वही जो कंसेप्ट आएगा कि अगर ये भुजाएँ आपस में समान होंगी तो इनके कोण भी बराबर होंगे, तो फिर ये वाले कोण आपस में बराबर होंगे। अगर हम ये जानना चाहें कि कोण कितने डिग्री के होंगे तो अष्टभुज अगर उसकी सारी भुजाएँ समान होती हैं तो उन दो भुजाओं के बीच में जो कोण बनेगा वो 135 डिग्री का होता है, ठीक है? तो ऐसे 135 डिग्री के आठ कोण बनेंगे आठों भुजाओं के कोनों के बीच में, ठीक है? तो ये तो हमारे आकृतियाँ होगी और उनकी हमें, हमने ये पढ़ा आज की अगर किसी भी आकृति की भुजाएँ समान होंगी तो उनके बीच में जो कोण बनेंगे वो आपस में समान होंगे। तो आज के लिए हमारा होमवर्क क्या होएगा, यहाँ पे जो ये आकृतियाँ दे रखी हैं इसमें अलग-अलग रंग के जो ये हमने कोण दिखाए हुए हैं, तो हमें ये बताना है कि कौन सी आकृति में कौन सा कोण उसके बराबर होगा। जैसे अब यहाँ पे क्वेश्चन में कहा है कि चार अलग-अलग कोण चार अलग रंगों में दिखाए गए हैं, जैसे कि हरा रंग का, ये नीले रंग का, ये लाल रंग का और ये पीले रंग का। तुम लाल रंग में दिखाए गए कोण के बराबर, यानी कि ये वाला कोण, दूसरे कोण को ढूंढ सकते हो। आपको इसके बराबर का ही दूसरा कोण ढूंढना है। उन पर लाल रंग का निशान लगाओ और जब वो कोण मिल जाए तो सेम उसी पे लाल निशान लगाना है आपने। और सेम यही प्रोसीजर आपने दूसरे रंगों के साथ भी करना है। जैसे ये हरे रंग का कोण जो इसके बराबर का कोण होगा उसको भी हमने ऐसे शो करना है हरे रंग के साथ, नीले रंग के साथ के कोण को नीले रंग से शो करना है और येलो जो पीला रंग है उसको पीले रंग के साथ शो करना है। तो ये आपका होमवर्क है, आपने ये करके मुझे सेंड करना है, ठीक है। Okay, thank you.